देखिए गर्मियों को मौसम में अगर ठंडी ठंडी आइस की मिल जाए तब तो मज़ा ही आ जाता है और अगर वही आइस कीम चोकलेट से लिप्टी हूई चोको बार हो तब तो क्या ही कहना क्योंकि ये चोकलेट वाली आइस क्रीम का स्मेर से लेकर करनिया कुमारी तक सब को पसंद आती है लेकिन कि आपने कभी सोचा है कि आप जिस चोकोबार हो इतने चाओ से खाते हो आकर ये टेस्टी आइस क्रीम फैक्ट्रियों में बनती कैसे होगी देखिए सब कुछ बताएंगे आपको इस वीडियो में इसलिए आप फटाफट एक लाइक कर दो देखिए चोकोबार को बनाने के लिए सबसे पहले इस दूज जैसे गाड़े लिक्विट को इस साची का अंदर डाला जाता है और बैटर के अच्छे से सेट होने के बाद इसके अंदर आईस स्टिक को भी डाल देते हैं जिसके बाद इसे माइनस 3 डिगरी टेंपरेचर में लाकर इसे अच्छे से जमा दिया जाता है और कुछ ही मिंड में जम जाने के बाद ये आईस क्रीम कुछ ऐसा दिखता है और अब इस आईस क्रीम को मैल चोकलेट में डुबा कर इसके उपर अच्छे से चोकलेट वाली कोडिंग कर ली जाती है और अब इसे भी जमा कर इसे पैकेजिंग के लिए भेज देते हैं और इस तरह से बंद कर त्यार हो जाती है टेश्टी चोकोबार वैसे आपके यहां यह कितनी का मिलता है कॉमेंट करके बताओ